बीजेपी नेता और राज्यसभा सांसद Narayan Rane को Supreme Court से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने केंद्रीय मंत्री की उस याचिका को खारिज कर दिया है, जिसमें उन्होंने Bombay High Court के आदेश पर रोक लगाने की मांग की थी। यानी अब अवैध निर्माण को लेकर Bulldozer केवल आम जनता की संपत्ति पर नहीं, बल्कि केंद्रीय मंत्री के घर पर भी चल सकता है। महाराष्ट्र से लेकर गोवा और यूपी से लेकर मध्य प्रदेश तक Bulldozer की कार्रवाई की चर्चा जोरों पर है। आरोपियों से लेकर आम जनता की संपत्ति पर जमकर Bulldozer चल रहा है। लेकिन अब बारी बीजेपी के नेता और केंद्रीय मंत्री Narayan Rane की है। उनकी अवैध संपत्ति को गिराने के लिए अब Supreme Court ने भी हरी झंडी दिखा दी। दरअसल हाईकोर्ट ने पिछले हफ़्ते ही बीएमसी को आदेश दिया था कि राणे के बंगले में चल रहे अनाधिकृत निर्माण को ध्वस्त कर दिया जाए। इसके अलावा राणे पर दस लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया था। इसी के खिलाफ राणे ने Supreme Court में याचिका दायर की थी। Supreme Court ने राणे की याचिका को रद्द करते हुए Bombay High Court के आदेश को सही ठहराया। हालाँकि कोर्ट ने राणे को तीन महीने का समय देते हुए कहा कि वो इस दौरान बंगले के अनाधिकृत निर्माण को कानून के दायरे में ला सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि अगर तीन महीने में राणे ऐसा नहीं कर पाते हैं तो हाईकोर्ट का फैसला लागू होगा। अब कोर्ट की तरफ़ से साफ़ कर दिया गया है कि अगर कानून के दायरे में काम नहीं हुआ तो बंगला गिरना तय है। वैसे इस बंगले को बचाने के लिए राणे ने बहुत कोशिश की है। उन्होंने Bombay High Court में एक याचिका दायर कर बीएमसी के नोटिस को रद्द करने की मांग की थी। राणे ने याचिका में बीएमसी की तरफ़ से 25 फरवरी, 4 मार्च और 16 मार्च को दिए गए नोटिस को विकृत, अवैध और मूल अधिकारों का उल्लंघन बताया था। इसके बाद Bombay High Court ने अवैध निर्माण को तोड़ने पर कुछ दिन के लिए रोक लगा दी थी। हालाँकि अब उन्हें Supreme Court से बड़ा झटका लगा है। अब बीजेपी के नेता के घर भी Bulldozer का चलना तय है। dblive ki report.